एक समय की बात है, एक पति और पत्नी का जोड़ा था। उनका कोई बच्चा नहीं था, पर उन्हें एक बेटी की बहुत इच्छा थी। कुछ दिनों बाद उनको बच्चा होने वाला था। एक दिन उन्हें खिड़की के बाहर एक लेट्यूस गार्डन दिखा। तब से उन्हें वहाँ से लेट्यूस खाने की इच्छा हुई। पता नहीं कब मैं वो लेट्यूस खा पाऊंगी। उनकी भूख कम होने लगी और तबीयत भी खराब होने लगी। एक दिन उनके पति को बड़ी चिंता हुई और उन्होंने वादा किया कि वो उनके लिए मुट्ठी भर लेट्यूस लेके आएंगे।
तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे लिए लेट्यूस लाऊंगा।
लेकिन तुम्हें पता है ना, वो बहुत खतरनाक है। वो घर था एक डायन का और उसके चारों ओर ऊंची ऊंची दीवारें थीं जिस पर कोई चढ़ने की सोच भी नहीं सकता था। वो पूरा जोर लगा के उस दीवार पे चढ़े, गार्डन में गए और उन्होंने मुट्ठी भर लेट्यूस निकाला। उनकी पत्नी ने बड़े शौक से लेट्यूस खाया और बेहतर महसूस करने लगी, पर मुट्ठी भर लेट्यूस से उनका जी नहीं भरा। अगले दिन उनके पति फिर से उस गार्डन में गए, पर इस बार वो डायन वहीं खड़ी थी।
इतनी हिम्मत कि मेरे गार्डन में आके मेरा लेट्यूस चुराते हो, तो तुम मुझसे पूछ तो सकते थे ना।
मेरी बीबी पेट से है और उसे आपके लेट्यूस बहुत पसंद हैं।
माफ कर दूं? तुम्हें तो सजा मिलेगी।
अगर मेरी पत्नी ने लेट्यूस नहीं खाया तो बीमार हो जाएगी और बच्चे को परेशानी होगी। प्लीज़।
तो क्यों ना एक सौदा करें? तुम्हें जितना चाहो यहाँ से लेट्यूस ले जाओ, पर एक शर्त पर, तुम्हारे बच्चे का जन्म होते ही मुझे दे दोगे।
डर के मारे उन्होंने हाँ कह दिया। कुछ दिनों के बाद बच्ची हुई और डायन आके उसे ले गई।
उसने उसका नाम रखा rapunzel, क्योंकि जो लेट्यूस उसकी मॉम खाती थी उसका नाम भी वही था। उस डायन ने rapunzel का बहुत ख्याल रखा। सोलह साल के होते होते वो बड़ी सुंदर हो चुकी थी। उसका घर जंगल के बीच में एक बहुत ऊंची इमारत में था और इस इमारत में सीढ़ियां नहीं थीं, सिर्फ ऊपर एक खिड़की थी। डायन ने कभी भी इस सुंदरी के बाल नहीं काटे थे। उससे मिलने आती तो नीचे से आवाज देती,
Rapunzel, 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 अपने सोने जैसे बाल तो नीचे करो, तुम्हारी मम्मी हूँ।
अपनी खिड़की से rapunzel अपने सोने जैसे बाल नीचे करती और उसी के सहारे ये डायन उस पे चढ़ जाती। ये सालों तक चलता रहा। एक दिन उस जंगल में एक प्रिंस आया शिकार करने और उसने एक सुरीली आवाज़ को सुना गाना गाते हुए।
वाह, कितनी सुरीली आवाज है।
उसने सोचा और आवाज़ की ओर बढ़ता गया। rapunzel की इमारत के पास आके उसने बायां देखा, फिर दायां, पर कोई सीढ़ी वीढ़ी नजर ही नहीं आई। वो आवाज़ प्रिंस को हर रोज़ वहां खींच लाती थी, पर ऊपर चढ़ना ही नहीं हो पाया। एक रात इमारत की तरफ जाते हुए उसे नीचे डायन दिखी।
Rapunzel, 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 अपने सोने जैसे बाल तो नीचे करो, तुम्हारी मम्मी हूँ।
अपनी खिड़की से rapunzel ने अपने सोने जैसे बाल नीचे करती और उसी के सहारे ये डायन उस पे चढ़ जाती। अगले दिन सूरज ढलते ही प्रिंस वहां गया और आवाज़ बदल के चिल्लाया।
Rapunzel, Rapunzel, अपने सोने जैसे बाल तो नीचे करो, मैं तुम्हारी मम्मी हूँ।
अपनी माँ के अलावा पहली बार किसी इंसान को देखा। rapunzel थोड़ा डर गई। तुम मम्मी नहीं हो, क्यों आए हो यहाँ?
डरने की कोई बात नहीं है। तुम्हारा गाना सुन के तुम्हारी आवाज़ से प्यार हो गया। आवाज़ किसकी है बस यही देखना था।
rapunzel को प्रिंस की बात अच्छी लगी और अब डर नहीं रही थी वो। कुछ समय तो सब कुछ सही चल रहा था और डायन को कुछ भी भनक नहीं लगी। एक दिन प्रिंस ने rapunzel से शादी की बात की। rapunzel ने खुशी खुशी हाँ बोला, पर rapunzel को नीचे जाने का कोई तरीका नहीं सूझ रहा था। अचानक एक आइडिया आया। हर बार प्रिंस एक कपड़े का टुकड़ा लेके आता था, rapunzel उनको जोड़ के एक रस्सी बना रही थी। पर एक दिन rapunzel से एक गलती हो गई और उसके मुंह से एक बात निकल गई। मम्मी, आपसे ज्यादा तेज तो प्रिंस चढ़ता है। प्रिंस? कौन प्रिंस? डायन को समझ में आ गया कि कुछ गड़बड़ है और वो चिल्लाने लगी, तुमने मुझे धोखा दिया है। मैं तुम्हें बाहर की दुनिया से बचाना चाहती थी। डायन ने गुस्से के मारे rapunzel के सुंदर सोने जैसे बाल काट दिए और उसे एक दूर दराज के रेगिस्तान में भेज दिया। उस रात डायन घर पे प्रिंस के आने का इंतजार कर रही थी। थोड़ी देर में प्रिंस की आवाज आई।
Rapunzel, Rapunzel, अपने सोने जैसे बाल तो नीचे करो, मैं हूँ प्रिंस।
डायन ने rapunzel के बाल नीचे कर दिए। ऊपर कौन है ना जानते हुए प्रिंस चढ़ने लगा। वहां पे rapunzel नहीं बल्कि डायन दिखी। वो समझ गया कि कुछ बुरा हुआ है। डायन उसकी तरफ आ रही थी कि प्रिंस घबरा के गिर गया। नीचे कुछ पौधे थे।
नीचे कुछ पौधे थे तो प्रिंस बच गया, पर आंखों में कांटे लगने की वजह से वो देख नहीं पा रहा था। बिना देखे प्रिंस जंगल में घूमता रहा rapunzel को ढूंढते हुए। रास्ते में फल भी मिले, तोड़ के खा लिया। चलते चलते इतनी दूर आ गया कि रेगिस्तान पहुंच गया। और अचानक कुछ हुआ, एक सुरीली आवाज़ सुनाई दी। वो आवाज़ वो पहचानता था। वो उस आवाज़ की तरफ जाने लगा चिल्लाते हुए।
Rapunzel, Rapunzel.
Rapunzel ने प्रिंस की आवाज़ पहचान ली। प्रिंस तुम? वो उसकी तरफ दौड़ने लगी। तुम यहाँ? दोनों कितने खुश हुए। मिलते ही दोनों गले लगे और वो रोने लगी। rapunzel के आंसू प्रिंस की आंखों पर गिरे और अचानक एक चमत्कार हुआ और प्रिंस आंखें खोल के देखने लगा। ये देख के rapunzel बहुत खुश हुई। दोनों एक साथ प्रिंस के किंगडम गए, जहां लोगों ने उनका स्वागत किया और दोनों हमेशा खुश रहे।